आदाब, मैं हूं अरीबा खान और आप देख रहे हैं मैं मीडिया। किशनगंज नगर क्षेत्र के चूड़ी पट्टी स्थित bazme adam urdu library जिले की सबसे पुराने सार्वजनिक पुस्तकालयों में से एक है। इस पुस्तकालय की नींव आज़ादी से भी पहले रखी गई थी। सन 1934 में बनी इस लाइब्रेरी की इमारत जर्जर हो चुकी है और लंबे समय से यहाँ पढ़ने वालों का आना जाना बंद है। मैं मीडिया जब bazme adam library पहुंचा तो वहां के कमरों में ताले लगे हुए थे। पास में ही रहने वाले इस लाइब्रेरी के लाइब्रेरियन मोहम्मद अमजद ने हमें पुस्तकालय खोल कर दिखाया। लाइब्रेरी के अंदर हॉलनुमा कमरे में दो मेज़ और उस पर मध्य विद्यालय की कुछ पुस्तकें रखी थी। मोहम्मद अमजद ने बताया कि पास में बंद पड़े कमरे में अलमारियां हैं जिनमें पुस्तकालय की बाकी पुस्तकें रखी गई हैं। लाइब्रेरी के हॉल के आगे एक और कमरा है जो बेहद जर्जर हो चुका है। लाइब्रेरी कमेटी के संयुक्त सचिव डॉक्टर इम्तियाज ने बताया कि बरसात में यहाँ छत से पानी टपकता है। आजकल इस कमरे में कुछ लोग रोज़ शाम को कैरम बोर्ड खेलने आते हैं। उन्होंने कहा कि शाम को आसपास के कुछ जिम्मेदार लोगों को कैरम खेलने की इजाज़त दी गई है। इस बहाने रोज़ाना लाइब्रेरी खोली जाती है और आए दिन इसकी साफ सफाई भी की जाती है। उन्होंने ये भी कहा कि लोगों को कैरम खेलने से एक फ़ायदा ये हुआ है कि लाइब्रेरी परिसर में घुसकर नशा करने वालों की धरपकड़ होती है, जिससे अब शाम के वक्त नशेड़ियों का आना जाना बंद हो चुका है। लाइब्रेरी परिसर की दीवारें भी पीछे की तरफ से टूट चुकी हैं, जहां से अक्सर जुआ खेलने वाले और नशा करने वाले आकर बैठते थे। स्थानीय लोगों के अनुसार शिकायत करने पर कई बार पुलिस ने भी नशेड़ियों और जुआरियों को डंडे बरसाकर भगाया। जर्जर हो चली bazme adam urdu library की इमारत के पीछे हमने नशे की दवाइयों की बोतलें देखी। इस बारे में लाइब्रेरी के संयुक्त सचिव और पेशे से डॉक्टर इम्तियाज़ आलम ने कहा कि ये लाइब्रेरी तीन वार्डों के केंद्र में पड़ता है। वार्ड संख्या चार, पंद्रह और सोलह लाइब्रेरी से चंद मीटर के फासलों पर स्थित हैं। हम जल्द इस बारे में इन तीनों वार्डों के नवनिर्वाचित वार्ड पार्षद से संपर्क साधने का प्रयास करेंगे। किसी तरह अगर नशेड़ियों पर लगाम लग जाए तो लाइब्रेरी में लोग दोबारा पढ़ने वाले बच्चे आ सकेंगे। आगे उन्होंने बताया कि कुछ वर्षों पहले लाइब्रेरी की कमेटी ने यहां बीपीएससी जैसी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे बच्चों के लिए लाइब्रेरी का दरवाज़ा खोला था, लेकिन कुछ ही दिनों बाद बच्चों ने आना बंद कर दिया। इतने शोर शराबा होगा और ताश वगैरह खेले जाएंगे तो ऐसे माहौल में पढ़ाई कैसे होगी, डॉक्टर इम्तियाज़ आलम ने कहा। bazme adam urdu library की शुरुआत 1934 में ही हो चुकी थी, लेकिन इसका पंजीकरण 2015 में कराया जा सका। इस समय लाइब्रेरी की एक कमेटी है जिसके अध्यक्ष किशनगंज के पूर्व सब डिवीज़न ऑफिसर यानी एसडीओ मोहम्मद शफीक हैं।
लाइब्रेरी कमेटी के उपाध्यक्ष जुनैद आलम ने बताया कि 2015 में जब कमेटी का गठन किया गया था, तब एसडीओ रहे मोहम्मद शफीक को अध्यक्ष बनाया गया था। उनके अनुसार कमेटी बनाने के तीन सालों तक लाइब्रेरी में लोग आकर किताबें, अखबार और पत्रिकाएं पढ़ते थे, लेकिन कुछ सालों बाद पत्रिकाओं और अखबारों का खर्च उठाना भी मुश्किल हो गया और धीरे धीरे लाइब्रेरी दोबारा से बंद हो गई। bazme adam urdu library की शुरुआत होने के समय किशनगंज पूर्णिया ज़िले का हिस्सा हुआ करता था। उस समय उर्दू साहित्य से जुड़े किशनगंज के शायरों और लेखकों के एक दल ने अंजुमन तरक्की उर्दू नाम से एक संस्था की शुरुआत की। 1940 में छपी पुस्तक तोहफ़ाए एहसान में लेखक मोहम्मद एहसान पदमपुरी ने किशनगंज के कद्दावर उर्दू शायरों की शायरी को जमा किया और शायरों में खुद मोहम्मद एहसान पदमपुरी, हकीम रुकनुद्दीन, खलीलुर रहमानी गोपालपुरी, महबूबुर रहमान कामिल पनासी, अहमद हुसैन शम्स बनमग्रामी और हकीम सैयद आगा अली शामिल हैं। ये शायर 1930 के दशक में किशनगंज में छोटे स्तर पर कई मुशायरों का आयोजन कर रहे थे। उर्दू शायरी के अजीमाबाद घराने का असर किशनगंज और पूर्णिया पर भी काफ़ी था। तोहफ़ाए एहसान में किशनगंज से निकलने वाली पत्रिका आईना का जिक्र मिलता है। महबूबुर रहमान ने जहांगीर प्रेस नाम से एक प्रेस की शुरुआत की थी। जहांगीर प्रेस ही आईना पत्रिका छापता था। bazme adam urdu library के मौजूदा उपाध्यक्ष और पूर्व शिक्षक जुनैद आलम ने बताया कि बचपन में अहमद हुसैन शम्स बमन ग्रामी से उनकी मुलाकातें होती थीं। वे अक्सर उन्हें लाइब्रेरी की शुरुआती दिनों की कहानी सुनाते थे। शुरुआती दिनों में bazme adam urdu library में मुशायरे हुआ करते थे। उसके बाद फिर वहाँ धीरे धीरे उर्दू पुस्तकें लाकर रखी गईं, जिससे लोगों का आना जाना और बढ़ गया। bazme adam urdu library के ठीक सामने मुस्तफ़ा नाम के एक शख्स की किराने की एक दुकान चलती थी। जुनैद आलम ने बताया कि वह उनसे लाइब्रेरी के शुरुआती दिनों की बातें बताते थे। मुस्तफ़ा इस लाइब्रेरी में शायरों के लिए चाय लेकर जाया करते थे, महफिल में दरी बिछाते थे और यूं बैठते बैठते उन्हें भी शायरी याद हो गई। मुस्तफ़ा bazme adam library में होने वाले मुशायरे और अदबी बैठकों में शामिल होने वाले आखिरी शख्स थे, जिनका कुछ सालों पहले ही देहांत हो गया। कमेटी के उपाध्यक्ष जुनैद आलम ने बताया कि जब 2015 में लाइब्रेरी को दोबारा खोला गया तो वहां लोग पढ़ने आने लगे। तब बरसात के दिनों में सबसे अधिक दिक्कतें पेश आने लगीं। छत टपकने के कारण बरसात में लाइब्रेरी बंद करनी पड़ी थी और बरसात के बाद लाइब्रेरी की सफाई में काफ़ी खर्चा आता था। उन्होंने बताया कि कमेटी के 15 सदस्यों ने शुरुआती सालों में 500 रुपये प्रतिवर्ष देना शुरू किया था, लेकिन धीरे धीरे ये चलन भी कम होता गया।
जब अखबार और पत्रिकाओं के पैसे अदा करना मुश्किल हुआ तो धीरे धीरे लाइब्रेरी में लोगों का आना जाना कम हो गया। जुनैद कहते हैं कि 5 नवंबर 2015 को लाइब्रेरी का रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद जर्जर हो चुकी इमारत का दोबारा निर्माण करने के लिए एक सरकारी एस्टीमेट तैयार किया गया था, जिसमें लाइब्रेरी के पुनः निर्माण के लिए 70 लाख रुपए का खर्च होना था। इसमें नई इमारत के निर्माण के साथ साथ फर्नीचर, नई पुस्तकें और पुस्तकालय के बाकी खर्चों को भी शामिल किया गया था। मगर किसी कारण लाइब्रेरी के लिए सरकारी फंड को हरी झंडी नहीं मिली और इस इमारत की उदासीनता यूं ही जारी रही। जुनैद आलम ने बताया कि 2018-19 तक बच्चे लाइब्रेरी में आकर पढ़ते रहे। उस समय लाइब्रेरी की सदस्यता के लिए सौ रुपये लिए जा रहे थे, लेकिन बारिश में टपकती छत से परेशान होकर बच्चों ने लाइब्रेरी आना छोड़ दिया। ये लाइब्रेरी इस शहर की धरोहर है, हम सबकी जिम्मेदारी है कि इसके लिए कुछ किया जाए। वे आगे कहते हैं कि मैंने घर घर जाकर लोगों से कहा कि आप बच्चों को लाइब्रेरी भेजिए और ख़ुद भी शाम को देखने आइए, लेकिन अब लोगों में भी उतना उत्साह नहीं रहा है। जुनैद आलम कहते हैं कि हमारी अल्पसंख्यक कल्याण विभाग से मांग है कि इस संस्था को बचाने के लिए हमारी मदद की जाए। हम यहाँ रहे राजनेताओं से अपील करते हैं कि वह भी इसमें कुछ पहल करें और कुछ न कुछ ज़रूर हो जाएगा। मैंने अपने स्तर पर कई बार विधायक जी और सांसद जी से मुलाकात की। यहाँ फंड की कमी की वजह से बहुत सी दिक्कतें हैं। एक छोटे से कमरे में किताबों की तीन चार अलमारी रखी है। हम और जगह से किताबें ले भी आए तो कहाँ रखेंगे, इसलिए सबसे पहले बिल्डिंग का निर्माण होना ज़रूरी है। डॉक्टर इम्तियाज़ अख्तर ने कहा कि हम लोग स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस पर लाइब्रेरी में झंडा फहराते हैं तो लोग आते हैं, लेकिन इसके बाद सन्नाटा ही रहता है। उन्होंने बताया कि वे लोग साल में दो बार ध्वजारोहण के लिए आते हैं, लेकिन फिर ऐसा कोई माहौल नहीं बन पाता। उनकी अल्पसंख्यक कल्याण विभाग से गुजारिश है कि वह इस तरफ थोड़ा ध्यान दें। वे स्थानीय लोगों से भी कहते हैं कि यहाँ आकर अखबार और पत्रिकाएं पढ़ें ताकि उनको देखकर बच्चे भी यहाँ आना शुरू करें। उनका कहना है कि बच्चे आएंगे, प्रतियोगिताओं की तैयारी करेंगे तो यहाँ एक अच्छा माहौल बनेगा। हम फिर और स्कूलों में जाकर प्रचार प्रसार करेंगे तो पढ़ने का एक अच्छा प्लेटफॉर्म बन जाएगा। एक रिपोर्ट के अनुसार 1950 के दशक में बिहार में 540 सार्वजनिक पुस्तकालय थे, जो अब घटकर 60 से भी कम रह गए हैं। bazme adam library की इमारत को बने 90 वर्ष होने को आए हैं और लाइब्रेरी कमेटी के लोग जर्जर हो चुकी इस इमारत के पुनः निर्माण की आस में बैठे हैं। स्थानीय लोगों की दिलचस्पी और सरकार के ध्यान की प्रतीक्षा कर रहा किशनगंज का ये पुस्तकालय अपने सुनहरे दिन दोबारा देख सकेगा या नहीं, फिलहाल ये राज समय की आगोश में सुरक्षित है। आज के इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए मैं मीडिया।